हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall, मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है Best Hosting for blog. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं blog के लिए सबसे कमाल की होस्टिंग, और गाइस साथ में आपको एक डिस्काउंट लिंक भी दूंगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जिसके थ्रू जाके परचेस करने से आपको मिलेगा टोटल 80% का डिस्काउंट। और गाइस सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप हमारे लिंक के थ्रू परचेस करते हो और वो रेसिप्ट मुझे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए मेल आईडी पर सेंड करोगे तो मैं आपको 48 घंटे के अंदर अंदर एक प्रीमियम blog थीम दूंगा जिसका नाम है न्यूज़ मैक, और दूसरा आपको मैं एलिमेंटर प्रो प्लगइन दूंगा लाइफ टाइम के लिए, और तीसरा मैं आपको दूंगा रैंक मैथ प्रो प्लगइन। ठीक है, ये भी रहेगा लाइफ टाइम अनलिमिटेड वेबसाइट्स के लिए। ठीक है गाइस, तो बाकी सारी डिटेल्स मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा और ईमेल आईडी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी के चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस के भी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अभी इंडिया में एक स्टैटिस्टिक्स निकाला जिसके अंदर हमें ये समझ में आया कि इंडिया में जितने भी लोग blogging स्टार्ट करते हैं, ठीक है, उसमें 70% जो लोग होते हैं ना, वो पहले महीने में ही blogging छोड़ देते हैं, और बचे हुए जो 30% है उनमें से 20% लोग 3 महीने तक उस blogging को छोड़ देते हैं। फिर जो 10% बचते हैं वो 6 महीने तक लेके चलते हैं, और उसके बाद सिर्फ 1% ऐसे लोग होते हैं जिसको करियर बनाते हैं। तो ये एक ऐसी सच्चाई है जो मतलब बताया नहीं जाता कहीं भी। अगर आप कोई भी वीडियोस देख लो blogging से रिलेटेड, वहां पर आपको ये सच्चाई बताते नहीं है, क्योंकि उसका सबसे बड़ा रीजन ये रहता है कि blogging में कुछ लोग सक्सेसफुल हैं, है ना, और वो लोग ये चीज बताते हैं और बाकी लोग भी उसको देख के मोटिवेट होते हैं और शुरू करते हैं। और ना बताने का सबसे बड़ा रीजन ये होता है कि लोगों को मोटिवेटेड रखना। अगर ये सच्चाई बता दी सबको तो लोग क्या करेंगे, फिर blogging करना बंद कर देंगे, और अगर ऐसा हुआ तो अच्छा कंटेंट बनना बंद हो जाएगा। और कहीं ना कहीं ये एक अच्छी बात भी है। लेकिन मैं आपको ये स्टैटिस्टिक्स इसलिए बता रहा हूं क्योंकि गाइस जब तक हम उन लोगों की गलतियां नहीं समझेंगे जो लोग blogging कर रहे हैं और जो छोड़ रहे हैं, तो हम एक तरह से मान के चलो कि 6 महीने के अंदर अंदर 99% लोग जो है वो blogging छोड़ देते हैं और 1% लोग ऐसे होते हैं जो सक्सेसफुल होते हैं, ठीक है। और ये जो हम लास्ट में जो 30% लोगों की मैंने बात की थी, उसके अंदर जो लास्ट के जो 10% लोग होते हैं ना, वो लोग blogging कंटिन्यू रखते हैं, लेकिन उन्हें इतनी सक्सेस देखने को नहीं मिलती। बस वो 1% लोग ऐसे होते हैं जो आगे निकल जाते हैं, बाकी सारे के सारे लोग रह जाते हैं। अब उन 1% लोगों की अगर मैं सच्चाई बताऊं तो वो सच्चाई ये है कि वो ऐसे लोग हैं जिन्होंने कम से कम 10 साल पहले से blogging स्टार्ट कर रखी थी और उनको सब पता होता है blogging में चीजें कैसे काम करते हैं, और उनमें से ज्यादातर लोग वही होते हैं। नए लोग बहुत रेयर ऐसे होते हैं जो इस एक, एक परसेंट की कैटेगरी में आ जाए, है ना। तो चलो अब गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज और सबसे बड़ी गलती जो शुरू के, जो मैं कहता हूं ना, जैसे कि शुरू के 70% लोग जो होते हैं वो वो तीन महीने के अंदर अंदर क्यों छोड़ देते हैं, उसका सबसे बड़ा रीजन कहीं ना कहीं होस्टिंग है, ठीक है। ये वीडियो हम blog के लिए सबसे अच्छा होस्टिंग है, इसलिए मैंने आपको कहा कि blog में होस्टिंग का बहुत बड़ा रोल होता है। गाइस ये जो 70% लोग होते हैं ना, उनकी सबसे बड़ी गलती होती है या तो वो गलत होस्टिंग ले लेते हैं या फिर वो होस्टिंग हो सकता है सही ले ले, मतलब सही कंपनी से ले ले, लेकिन प्लान गलत ले लेते हैं, है ना। तो ये दोनों चीजें बहुत ज्यादा मैटर करती है। और उन लोगों को किसी ने ये नहीं बताया होगा कभी कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड में एक ऑनलाइन बिजनेस में या फिर एक blog में सक्सेस पाने के लिए आपको कम से कम 18 महीने रेगुलर काम करना पड़ता है, अगर आपकी किस्मत अच्छी ना हो तो, है ना। तो ये चीज बहुत जरूरी है। अगर ये चीज को भी फॉलो कर लेते हैं ना ज्यादातर लोग, तो ये जो एक परसेंट है ना वो कम से कम टेन परसेंट होते हैं सक्सेसफुल लोगों के केस में। क्योंकि एक करियर में जैसा अगर आप देखोगे अपने एक ऑफिस ज्वाइन करते हैं तो क्या होता है, उस ऑफिस में सब जने तो मैनेजर नहीं बनता ना, क्योंकि मैनेजर की सीट तो एक ही है। तो उस एक जने को आप भूल जाओ, आप ये देखो कि आप अपने करियर में आगे बढ़ रहे हो कि नहीं बढ़ रहे हो। अगर आप उस एक जने को देख के डीमोटिवेट हो जाओगे, यार मैं भी, मैंने भी इस बंदे के साथ में काम करना शुरू किया था, ये तो मैनेजर बन गया, मैं तो वहीं के वहीं रह गया, या फिर मेरा तो हल्का छोटा मोटा प्रमोशन हुआ है। छोटा मोटा प्रमोशन तो हुआ है ना, मतलब अगर आपने blogging आज स्टार्ट किया, आज आपके जीरो व्यूज थे, एक महीने बाद आपको पर डे दस व्यू मिल रहे हैं, दो महीने बाद आपको पर डे पचास व्यू मिल रहे हैं, तीन महीने बाद आपको पर डे डेढ़ सौ व्यू मिल रहे हैं, तो मतलब आप अपने आप के लेवल से तो ऊपर उठ रहे हो ना। तो ये चीज कोई देखता नहीं। अगर इतना भी अगर कोई सोच लेना तो कोई भी blogging को तीन महीने में तो नहीं छोड़ेगा, और अगर तीन महीने में नहीं छोड़ा तो छह महीने के बाद एक ठीक ठाक रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। और वहां पर आप सोच सकते हो कि क्या इस तरीके से मैं अगर दस बारह महीने और आगे बढ़ पाऊं तो क्या मैं इतना फंड्स रख पाऊंगा अपने पास कि मैं इस blogging को कंटिन्यू रख पाऊंगा। तो वो चीज आपको डिसाइड करना। मतलब ये होता है ना कि जब हमारी एक जॉब जाती है तो हम सबसे पहले क्या सोचते हैं, क्या अगले छह महीने में बिना जॉब के सर्वाइव कर पाऊंगा, है ना। ये हमारा पहला सवाल होना चाहिए। ओके, वैसे ही जब आप blogging कर रहे होते हो तो आपको ये सोचना चाहिए कि अगर मेरा, मुझे एक साल तक blogging में सक्सेस नहीं मिला तो क्या मैं सर्वाइव कर पाऊंगा। ये एक सवाल अपने आप से पूछो, देखो बैंक बैलेंस और सारी चीजें देखने के बाद डिसाइड करो कि आप कितने टाइम आप blogging को दे सकते हो। अगर आप blogging को सही टाइम दे सकते हो तो मैं कहूंगा कि आपको एक सही होस्टिंग के साथ शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि एक सही होस्टिंग आपको जल्दी से जल्दी सक्सेस दिला सकता है और मेनली मैं कहूंगा कि एक सही होस्टिंग प्लान आपको जल्दी सक्सेस दिला सकता है। तो अब बात करते हैं इसकी। तो गाइज आपको एक लिंक डिस्क्रिप्शन मिलेगा जिसके थ्रू आपको 80% का डिस्काउंट मिलेगा होस्टिंगर वेब होस्टिंग में। और गाइज होस्टिंगर इसलिए क्योंकि 20 सालों से इनका मुकाबले का कोई नहीं है। हाँ, मैं ये नहीं बोलूंगा कि ये best hosting है पूरे वर्ल्ड का, मैं ये बोलूंगा कि सबसे ज्यादा सेल होने वाला होस्टिंग जो है वो होस्टिंगर है। सबसे ज्यादा लोग जिस होस्टिंग को खरीदते हैं वो होस्टिंगर है, है ना, पहले भी, आज भी और मोस्ट प्रोबेबली आने वाले टाइम में भी, ठीक है। क्योंकि गाइज ये एक अफोर्डेबल प्राइस में आपको शुरू करने का मौका देता है।
अगर आप कोई चीज शुरू ही नहीं करोगे तो गाइज कोई चांस ही नहीं है कि आपको उसमें सक्सेस मिलेगी, है ना। तो अगर मतलब वही कहते हैं ना कि अगर आप कल्टीवेट नहीं करोगे तो हार्वेस्ट क्या करोगे, है ना। तो बस वही चीज है, आपको कल्टीवेट करने का एक चांस देता है होस्टिंगर कम प्राइस में, ताकि आप शुरू कर पाओ। अब यहाँ पे होस्टिंगर होस्टिंग में तो कोई डाउट नहीं है कि इसमें कोई बुराई है, लेकिन यहाँ पर आपको प्लान सही सोच समझ के सेलेक्ट करना चाहिए। अब गाइज यहाँ पर प्लान्स देखने के पहले मैं आपको बोलूंगा कि आप इनका एक बार रिव्यू चेक कर लो। ट्रस्ट पायलट पे 4.6, गूगल पे 4.8, होस्ट एडवाइस 4.6 और डब्ल्यू बिगिनर्स पे 4.7। गाइस सभी जगहों पर जितने भी लोगों ने रिव्यू, और ऐसा भी नहीं है कि रिव्यूज कुछ कम है, यहाँ पर 28,000 रिव्यू है, यहाँ पर 1200 रिव्यू है, यहाँ पर 2432 रिव्यू है, यहाँ पर 874 रिव्यूज है। वो इसलिए क्योंकि डब्ल्यूपी बिगिनर जो साइट है वो इतनी भी पॉपुलर नहीं है। बाकी अगर आप देखो तो होस्ट एडवाइस बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है, और ट्रस्ट पायलट में कहूँ इसलिए पॉपुलर है क्योंकि यहाँ पर हर तरह की कंपनियां अपना रिव्यूज डलवाती है, डलवाती मतलब डालने का एक ऑप्शन देती है। लेकिन होस्ट एडवाइस में 2400 रिव्यू होना सबसे बड़ी बात है, क्योंकि होस्ट एडवाइस एक ऐसी वेबसाइट है जहां पर सिर्फ और सिर्फ होस्टिंग कंपनीज के रिव्यू डाले जाते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, एक बंदा सिर्फ एक ही रिव्यू डाल सकता है, मतलब कोई जानबूझ के किसी कंपनी को खराब नहीं बना सकता खराब रिव्यू डाल के, और ना ही अच्छा बना सकता अच्छे रिव्यूज डाल के। तो इसीलिए मैं सबसे ज्यादा ट्रस्ट करता हूँ होस्ट एडवाइस पे। तो गाइस होस्ट एडवाइस पे यहाँ पर 2432 रिव्यू और फिर भी 4.6 का यहाँ पर आपको रेटिंग देखने को मिलता है आउट ऑफ 5। तो इसीलिए बहुत ही आउटस्टैंडिंग होस्टिंग है। और गाइज wordpress.org जो कि वर्डप्रेस कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर भी रेकमेंड किया गया है होस्टिंगर को, ठीक है। आप चाहो तो जाके चेक कर सकते हो wordpress.org में आपको मेन्यू में होस्टिंग मिल जाएगा, वहां पे जाके आप देख सकते हो कि होस्टिंगर को रेकमेंड किया गया। बाकी जो कंपनीज वहां पे रेकमेंड करी गई है वो इंडियन कंपनीज नहीं है, और अगर इंडियन कंपनीज है तो आपको इंडियन सपोर्ट नहीं मिलेगा, ठीक है। चेक करके देख लेना, वहां पे आपको क्लियर हो जाएगा। गाइस होस्टिंगर में आपको इंडियन लैंग्वेज में सपोर्ट मिल जाता है, सारी चीजें मिल जाती है। अब चलते हैं हम प्लान्स की तरफ, ठीक है। प्लान्स की तरफ जाते टाइम एक बार और अच्छे तरीके से देख लेना कि यहाँ पर आपको कौन सा प्लान लेना है। देखो वेब होस्टिंग मिलता है और वर्डप्रेस होस्टिंग मिलता है। अब अगर आप अपना ब्लॉग बनाने वाले हो वर्डप्रेस पे तो गाइस आपको डेफिनेटली वर्डप्रेस होस्टिंग लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर वेब होस्टिंग और वर्डप्रेस होस्टिंग की प्राइस बिल्कुल सेम है। नॉर्मली क्या होता है, वर्डप्रेस होस्टिंग थोड़ा महंगा होता है वेब होस्टिंग से, क्योंकि परफॉर्मेंस बहुत तगड़ी होती है वर्डप्रेस होस्टिंग के अंदर। लेकिन यहाँ पर ये कंपनी आपको वर्डप्रेस होस्टिंग भी वेब होस्टिंग के प्राइस में दे रही है, क्योंकि इनका फाउंडेशन इतना स्ट्रॉन्ग है, इस वजह से ये चीज ये कर पा रहे हैं। बाकी कंपनीज नहीं कर पाती है, ये लोग कर पा रहे हैं क्योंकि ये 20 साल से इस मार्केट में है, इनको पता होता है कि होस्टिंग एक्चुअल में कितने की मिलती है, क्या होता है, कैसे उसको सस्ता किया जा सकता है। गाइस बहुत ऑप्शंस होते हैं, है ना। अगर कोई कंपनी अपना खुद का पैनल बना ले तो बहुत महंगा पड़ता है, लेकिन उसके बाद जब वो पैनल देने शुरू करते हैं तो वो सस्ते में दे पाते हैं। तो इन लोगों ने अपना खुद का होस्टिंगर पैनल बनाया। दूसरी कंपनीज के पास खुद का पैनल नहीं होता, इसलिए वो सी पैनल से काम चलाते हैं, ठीक है। काम चलाते हैं मतलब ऐसा नहीं है कि सी पैनल में कोई बुराई है, सी पैनल तो बेस्ट है, सी पैनल से अच्छी चीज दूसरी है नहीं उन लोगों के लिए जिन्होंने पहले से होस्टिंग यूज किया है कभी भी। जैसे अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं पंद्रह सालों से होस्टिंग खरीद रहा हूं, तो मुझे पता है कि सबसे पहले जब मैंने होस्टिंग लिया था तो मुझे सी पैनल मिला था, तो मैं ज्यादा यूज टू हूं सी पैनल के साथ, मैं होस्टिंगर पैनल के साथ इतना यूज टू नहीं हूं। लेकिन अगर आप कोई बिगिनर है तो मैं कहूंगा गाइस होस्टिंगर पैनल ज्यादा ईजी है सी पैनल को यूज करने से कंपैरेटिवली, है ना। तो ये चीज है, जिन लोगों को आदत पड़ चुकी है सी पैनल की उनको तो सी पैनल ही चाहिए होता है जिंदगी में। ये बात तो मैं मान के चल, मतलब मानता हूँ इस बात को, क्योंकि आज की डेट में मैं होस्टिंगर की होस्टिंग यूज करता हूँ, लेकिन फिर भी मैं कहीं ना कहीं बोल, मैं बोलता हूँ कि यार सी पैनल से बेस्ट कुछ भी नहीं है, है ना। तो अब यहां पर वर्डप्रेस होस्टिंग की खास बात यह है कि वर्डप्रेस होस्टिंग में जो रिसोर्सेस होते हैं, ये जो चीजें लिखी होती है ये रिसोर्सेस नहीं है, ये तो प्लान में जो फीचर्स मिलते हैं वो है। रिसोर्सेस अलग चीज है। रिसोर्स का मतलब होता है रैम, सीपीयू, एंट्री प्रोसेस, ये सारी चीजें रिसोर्स होती है। तो रिसोर्सेस की बात करें वर्डप्रेस होस्टिंग में तो वो शेयर्ड नहीं होते हैं। जैसे कि अगर मान लो कि इस प्लान में आपको दो जीबी रैम मिल रहा है, तो ये जो दो, मानना क्या है, दो जीबी रैम आपको मिल रहा है, तो दो जीबी रैम जो होता है इसको आपको किसी के साथ शेयर करने की जरूरत नहीं है, डेडिकेटेडली आपको मिलता है। और टू कोर सीपीयू है इस प्लान में, आपको किसी के साथ तो शेयर करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। थर्टी फाइव एंट्री प्रोसेस मिलते हैं आपको, आपको किसी के साथ तो शेयर करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो मतलब अगर आप पूरा का पूरा खुद यूज कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको ज्यादा पावर मिल रही है, ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी, है ना। जब भी आप कोई किसी चीज किसी के साथ शेयर करते हो तो सब में वो चीज बढ़ जाती है, फिर आपको उसका सिर्फ एक हिस्सा मिलता है। यहां पर आपको पूरा का पूरा मिलता है वर्डप्रेस होस्टिंग में। कुल मिला के बात यह है कि यहां पर आपको जो भी रिसोर्सेज मिलते हैं वो डेडिकेटेड होते हैं, और इसीलिए वर्डप्रेस होस्टिंग की परफॉर्मेंस वेब होस्टिंग से बेटर होती है। तो ये सबसे पहला डिसीजन होता है जो आपको लेना पड़ेगा, आपको वर्डप्रेस होस्टिंग लेना चाहिए हमेशा। ज्यादातर लोग गलती कर देते हैं। अब गाइज आप सोचोगे कि यार वेब होस्टिंग सस्ता होता है, वेब होस्टिंग के साथ शुरू तो कर सकते हैं। गाइज ऐसे चीजों को शुरू करने का क्या मतलब है? तो फ्री होस्टिंग भी मिलती है, उसके साथ शुरू कर लो, है ना। फ्री होस्टिंग के साथ शुरू करने से क्या होगा, तीन दिन में आपका जो करियर है खत्म हो जाएगा, क्योंकि तीन दिन के बाद बैंडविड्थ खत्म हो जाती है और उसके बाद आप उस होस्टिंग को यूज नहीं कर सकते। आपने जितनी मेहनत की तीन दिन में सब वेस्ट, फिर से आपको जीरो से शुरू करना पड़ेगा। इसलिए फ्री होस्टिंग तो कभी यूज करना नहीं है। उसके बाद आता है सस्ते होस्टिंग। सस्ते होस्टिंग कंपनी में क्या होता है, ना तो आपको बैंडविड्थ मिलता है, ना ही आपको एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज मिलता है, ना ही आपको सीडीएन मिलता है, ना आपको फ्री डोमेन मिलता है, मतलब आपको कुछ खास चीजें मिलती नहीं है। तो इसलिए जो सस्ते होस्टिंग है वो भी नहीं लेना चाहिए। अब यहां पर भी अगर आप देखोगे तो दो प्लान है आपके सामने, 149 और 249। अब गाइस 149 और 249 के बीच में डिफरेंस कितना है, सौ रुपए का डिफरेंस है। हर महीने आपको इस प्लान में सौ रुपए ज्यादा देने पड़ेंगे बिजनेस प्लान में, ठीक है। अब ध्यान समझना इस चीज को, इन दोनों प्लान्स को ध्यान समझना ताकि आपको क्लियर हो जाए कि हम ये वीडियो देख क्यों रहे हैं, है ना। तो यहां पर आपको इस प्लान में मिलता है सौ वेबसाइट्स, यहां पर भी आपको मिल जाता है सौ वेबसाइट्स, कोई डिफरेंस नहीं है। यहां पर आपको मंथली पच्चीस हजार का ट्रैफिक आप हैंडल कर सकते हो, यहां पर आप एक लाख का ट्रैफिक हैंडल कर सकते हैं, यानी कि चार गुना ज्यादा, ठीक है। तो एक चीज में ये आगे हो गया। यहां पर आपको सौ जीबी का एसएसडी स्टोरेज मिलता है, यहां पर आपको दो सौ जीबी का एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज मिलता है। देखो स्टोरेज मैटर नहीं करता कितने का है, कौन सा स्टोरेज है वो मैटर करता है। यहाँ पर एसएसडी स्टोरेज है, यहाँ पर एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज है, जो कि एसएसडी स्टोरेज से बहुत ज्यादा फास्ट है, है ना। अब ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है और ये ट्रैफिक एक बहुत बड़ा फैक्टर है, क्योंकि चार गुना ज्यादा मिल रहा है यहाँ पर और ये स्टोरेज भी बहुत बड़ा फैक्टर है। यहाँ पर चार लाख आई नोट्स, यहाँ पे छह लाख आई नोट्स, ठीक है, मतलब चलेगा यार, कोई खास फर्क नहीं पड़ता यहाँ पे। डोमेन आपको यहाँ भी फ्री मिल जाता है, यहाँ भी फ्री मिल जाता है। प्री बिल्ड टेम्पलेट्स ये सारी चीजें आपको मिल जाती है, यहाँ पे ये सारी चीजें आपको मिल जाती है। अब नीचे आओगे तो आपको यहाँ पे सीडीएन नहीं मिलता है पहले वाले प्लान में, और दूसरे प्लान में आपको सीडीएन मिलता है। अब सबसे बड़ा रीजन होता है सीडीएन। सीडीएन आपकी वेबसाइट की स्पीड को डायरेक्टली 25 गुना बढ़ा देती है। अब आप सोचो, एक तो सीडीएन मिल रहा है, एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज है, चार गुना ज्यादा ट्रैफिक है, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप अफिलिएट मार्केटिंग वगैरह करते हो तो आपको यहाँ पर एक और चीज मिलती है, free Amazon affiliate WordPress plugin. और इसके अलावा आपको एआई असिस्टेंट मिलता है, यानी कि आप अपना ब्लॉग का टाइटल लिखवा सकते हो, डिस्क्रिप्शन लिखा सकते हो, कंटेंट भी लिखवा सकते हो। लेकिन कंटेंट लिखवाते टाइम एक चीज ध्यान रखना कि उसके अंदर शुरू के दो पैराग्राफ या तीन पैराग्राफ, बड़े हो तो दो पैराग्राफ आप लिखो और छोटे छोटे पैराग्राफ हो तो कम से कम तीन पैराग्राफ आप अपने खुद से लिखो, और उसके बाद आर्टिकल को बड़ा करने के लिए आप एआई असिस्टेंट का यूज करो और आर्टिकल्स लिखवाओ। खुद से लिखे बिना पूरा का पूरा एआई असिस्टेंट से मत लिखवाना, आइडियाज ले सकते हो, लिखवाना मत पूरा, ठीक है। तो ये चीज है। और इसके अलावा अमेजॉन अफिलिएट मार्केटिंग करना चाहते हो तो आपको एक अमेजॉन का प्रीमियम प्लगइन यहाँ पे बिल्कुल फ्री में मिल जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीजों के लिए आपको सिर्फ सौ रुपए ज्यादा देने पड़ रहे हैं, चार गुना ज्यादा ट्रैफिक मिल रहा है और प्राइसिंग सिर्फ सौ रुपए ज्यादा हो रही है। तो गए समझदारी किस कौन से प्लान को लेने में, इसी को लेने में, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी बात होती है। और गाइस अगर आप इससे थोड़ा और ऊपर जाना चाहते हो तो मैं कहूंगा क्लाउड स्टार्टअप वाला प्लान मत लेना, मैं कहूंगा कि क्लाउड होस्टिंग में ये प्रोफेशनल प्लान लो, क्योंकि मेरा जो होस्टिंग चल रहा है वो प्रोफेशनल प्लान पे चल रहा है। अब आप ये देखो कि नौ सौ निन्यानवे रुपए का ये प्लान है पर मंथ, बहुत महंगा दिखता है, लेकिन आप ये देखो four core CPU, six GB RAM, two fifty GB का एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज और बाकी सारी चीजें मिलेगी वो जो कि उन सब चीजों उन प्लान्स में भी आपको मिलता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज प्रायोरिटी सपोर्ट, सपोर्ट भी क्लाउड होस्टिंग वालों को पहले मिलती है होस्टिंगर में, ठीक है। तो ये सारे फायदे आपको यहां पर देखने को मिलते हैं। और ये प्लान इतना ट्रैफिक हैंडल कर सकता है, इतना ट्रैफिक हैंडल कर सकता है ना, भले सेम टाइम ट्रैफिक हो यानी कि रियल टाइम ट्रैफिक, भले ही मंथली ट्रैफिक हो, बहुत तगड़ा हैंडल कर सकता है ट्रैफिक को, ठीक है। लेकिन मैं शुरुआत के लिए आपको ये हाईली रिकमेंड तो नहीं करूंगा, क्योंकि शुरू करने करते टाइम आपको इतना करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप करते हो तो आप उन सत्तर परसेंट लोगों में आओगे ही नहीं जो शुरू के तीन महीने के अंदर अंदर छोड़ के चले जाते हैं, क्योंकि आपको बेटर परफॉर्मेंस मिल रही है, बेटर स्पीड मिल रही है। और गूगल को चाहिए क्या होता है, गूगल को चाहिए ही स्पीड होता है। ऐसी वेबसाइट जिनकी स्पीड अच्छी हो वो उनको फर्स्ट पेज पे रैंक करता है, ठीक है। और फर्स्ट पेज पे रैंक होने के बाद उसको फर्स्ट पोजीशन पे रैंक करवाना हमारा काम है, हमें मैनुअली कराना पड़ेगा एसईओ करके। लेकिन जो फर्स्ट पेज पे रैंक कराने का काम होता है वो टोटली स्पीड पे डिपेंड करता है और आपके blog थीम पे डिपेंड करता है। थीम मैं आपको दे रहा हूँ, प्रीमियम थीम न्यूज मैग का प्रीमियम थीम मैं आपको दूंगा लाइफ टाइम के लिए, ठीक है। और प्रीमियम थीम से फास्ट कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। तो प्रीमियम थीम तो आपको मिल गया। एलिमेंटर प्रो प्लगइन अगर आप यूज करना चाहते हो तो मैं आपको वो भी दूंगा, और इसके अलावा एसईओ करने के लिए रैंक मैथ का प्रो प्लगइन भी दूंगा मैं आपको, अगर आप हमारे लिंक के थ्रू होस्टिंग परचेस करते हो और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए ईमेल आईडी पर मुझे आप पेमेंट करने के बाद जो आपका रेसिप्ट आता है वो रेसिप्ट अगर आप उसको स्क्रीनशॉट लेकर मुझे भेज दो तो अगले 48 घंटे के अंदर अंदर आपको ये तीनों चीजें मैं आपको फ्री में दूंगा, और वो भी लाइफ टाइम आप इसका यूज कर सकते हो, है ना। तो ये सारी चीजें आपको मिल रही है, तो मतलब आपके blogging करियर के लिए आपको जो कुछ चाहिए इस वीडियो को देखने के बाद आपको मिल जाएगा। आपको कोई भी एक होस्टिंग प्लान खरीदना है जो आपको मैंने बताया, भले आप क्लाउड क्लाउड प्रोफेशनल लो, भले ही आप वर्डप्रेस में जो बिजनेस प्लान है ये लो। अगर आप प्रीमियम प्लान के साथ भी शुरू करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, लेकिन गाइस अगर आप करते हो तो मैं कहूंगा कम से कम छह महीना रेगुलर काम करना है इसमें, नहीं तो आपको रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। बिजनेस प्लान यूज करते हो तीन महीने के अंदर अंदर आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, और अगर क्लाउड प्रोफेशनल आप यूज करते हो तो आपको एक महीने के अंदर अंदर रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, क्योंकि छह जीबी रैम का पावर लग रहा है उसके अंदर, ठीक है। तो उस लेवल की स्पीड और उस लेवल का ट्रैफिक को वो हैंडल कर सकता है। तो गाइज इसीलिए मैं कहूंगा कि जितना ज्यादा आप किसी चीज पर इन्वेस्ट करते हो ना, उतना ज्यादा आपको रिटर्न मिलता है। भले ही ये ऑनलाइन हम blogging की बात कर ले, बिजनेस की बात, बिजनेस में आप जितना बड़ा इन्वेस्ट करते हो ना, जैसे कि मान लो कि अगर आप आ, एक इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान चलाते हो, ठीक है, आपके पास एक पांच हजार रुपए का आइटम है जो आपको बेच बेच रहे हो, तो पांच हजार रुपए के आइटम में आप कितना कमाओगे, हजार रुपए कमाओगे। लेकिन वहीं पर अगर आप मान लो आपका शोरूम है बीएमडब्ल्यू का, तो एक गाड़ी पे आप कितना कमाओगे, लाखों में कमाओगे आप, ठीक है। तो जितना बड़ा इन्वेस्टमेंट होगा उतना ज्यादा आप कमाओगे भी ना, ये चीज आपको हमेशा समझ लेना है। तो वो चीज को माइंड में रखो। आप ये देखो कि नौ सौ निन्यानवे रुपए या ढाई सौ रुपए क्या होता है, एक मूवी की टिकट तक नहीं आएगी। अगर आप ढाई सौ रुपए में एक मूवी देखने जाओगे हर हफ्ते या फिर महीने में एक बार, तो ढाई सौ रुपए में तो यार एक टिकट तक नहीं आती है मूवी की, है ना। और खासकर अगर आपको सबसे पीछे लास्ट सीट चाहिए बालकनी वाली, तो गाइस फिर तो पॉसिबल ही नहीं है, है ना। तो उससे तो कितना कम है वो भी अपने करियर के लिए आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहे हो। ढाई सौ रुपए अगर आप अपने करियर के लिए पर मंथ इन्वेस्ट करते हो तो मेरे हिसाब से ये एक एसेट हुआ आपका, ना कि एक लायबिलिटी, ठीक है। तो एक एसेट पर जब आप इन्वेस्ट करते हो तो आपको कभी सोचना नहीं चाहिए। उस हिसाब से देखा जाए तो नौ सौ निन्यानवे रुपए भी कुछ भी नहीं है। अगर आप दो तीन जनों का ग्रुप अगर एक मूवी देखने जाते हैं, तीन चार आपने पॉपकॉर्न वगैरह लिए, तो पंद्रह सौ रुपए तो यूं ही चलेगा यार। तो नौ सौ निन्यानवे रुपए आप अपने बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हो क्लाउड होस्टिंग पे, तो उसमें क्या बुराई है, ठीक है। फिर भी मैं इतना नहीं बोल रहा, बिजनेस वेब होस्टिंग के साथ शुरू करो, आपको तीन महीने चार महीने के अंदर अंदर अच्छा खासा रिजल्ट देखने को मिलेगा। फिर आप समझ जाओगे कि मैं एक्चुअल में इस वीडियो में बोलना क्या चाह रहा था, मेरा मैस, क्या मैसेज मैं कन्वे करना चाह रहा था। ट्राई करके देखो, उसके बाद मुझे कमेंट करके बताना कि क्या रिजल्ट मिला, ठीक है गाइस। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डायरेक्टली परचेस कर सकते हो, बाकी सारे रूल्स मैंने आपको बता दिया। तो 48 घंटे के अंदर अंदर आपको सारे प्रीमियम थीम प्लगइन जो कुछ भी मैंने इस वीडियो में आप मेंशन किया वो सब कुछ मिल जाएगा। और अगर आप पहली बार होस्टिंग खरीदने वाले हो तो गाइस यूट्यूब पे आना और लिखना how to buy WordPress hosting from Hostinger, तो आपको ये वाला वीडियो मिलेगा यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे, DMarketing Wall YouTube channel हमारे ही चैनल पे है, how to buy WordPress hosting from Hostinger. सात महीने पहले मैंने वीडियो डाला था, अभी दो हज़ार व्यू है इस वीडियो पे, तो आप ये वाला वीडियो देख सकते हो। इसके अंदर मैंने पूरा होस्टिंग का बिजनेस वेब होस्टिंग वाला प्लान खरीद खरीद के बताया है। आप चाहो तो क्लाउड होस्टिंग ले सकते हो, चाहो तो प्रीमियम होस्टिंग ले सकते हो, जो आपका मन करे आप ले सकते हो, ठीक है। लेने का जो तरीका रहेगा वो सेम रहेगा जो मैंने इस वीडियो में आपको बताया हुआ है, और सारा सेटअप ब्लॉग सेटअप करने तक सब कुछ बताया मैंने इसके अंदर आपको, ठीक है गाइस। तो उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो वीडियो लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस के भी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अब यहाँ पर दो और वीडियोस जिनको आपको जरूर देखना चाहिए, इनको देखने के बाद आपको वर्डप्रेस से रिलेटेड जितने भी क्वेरीज है वो और भी ज्यादा क्लियर हो जाएंगे। और गाइस अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा, वीडियो लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस के भी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।